ज़रूरी सूचना दोस्तों, कुछ लोग फ्रॉड कर रहे हैं, हमारे चैनल पर आकर कमेंट करते हैं कि वो एडवोकेट सलीम है या kanoon ki Roshni Mein टीम से वो बात कर रहा है और आपसे वो कांटेक्ट करके आपसे पैसे ठग रहे हैं। तो आपको सतर्क रहना है, सावधान रहना है, क्योंकि हमारे नंबर जो हम वीडियो अपलोड करते हैं उसमें डिस्प्ले पर शो करते हैं, उसके अलावा हमारा कोई दूसरा नंबर हमने कभी आपको शेयर नहीं किया है। तो आगे से इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि थाने पर जमानत इजीली कैसे प्राप्त की जा सकती है। एक्चुअल में लोग ये सोचते हैं कि अगर पुलिस का इन्वॉल्वमेंट हो गया और पुलिस किसी व्यक्ति को थाने पर ले गई तो भाई कोई बड़ी बात हो गई। ऐसा नहीं है दोस्तों। एक्चुअल में अगर कोई व्यक्ति एक ऐसा ऑफेंस कर रहा है जो कॉग्निजेबल है, संज्ञेय अपराध है, और संज्ञेय अपराध ऐसा नहीं है कि वो नॉन बेलेबल ही हो, गैर जमानती हो, वो जमानती भी हो सकता है। और मैक्सिमम केसेस जो छोटे मोटे विवाद होते हैं, आपस में लड़ाई झगड़ा हो जाता है जिसमें सिंपल चोटें आती हैं, वो सिंपल चोटें वाले मामले जमानती अपराध की श्रेणी में आते हैं। लेकिन वो कॉग्निजेबल होने के कारण पुलिस ऐसे व्यक्ति को उठा के लेके चली जाती है। तो एग्जाम्पल के तौर पे 323 और 341 का मामला, 323 में सिंपल चोट किसी व्यक्ति को लग गई, खून भी निकल गया होगा, लेकिन वो चोट जो है वो सिंपल है, ग्रीवियस नहीं है, खतरनाक चोट नहीं है। तो ये कौन सा ऑफेंस है? ये असंज्ञेय अपराध है, इसमें तो पुलिस इन्वेस्टिगेशन भी नहीं कर सकती। लेकिन 341 साथ में लगाती है पुलिस, एक दिशा में जाने से रोका तो यह कॉग्निजेबल ऑफेंस है। तो ये सबसे कॉमन ऑफेंस है जो आमतौर पर पुलिस के पास ज़्यादातर आते हैं, मैक्सिमम आते हैं केसेस। जब भी कोई ऐसी घटना होती है तो पुलिस उठा के ले जाती है। अब लोग नहीं समझते कि यार ये जमानती है गैर जमानती है। तो पहली स्टेज यही कि आप पूछ सकते हैं उस पुलिसकर्मी से, 50 सीआरपीसी में तो खैर उसकी ड्यूटी है, वो आपको बताएगा कि भाई जमानती अपराध है, आप जमानती को बुला लो थाने पर, हम छोड़ देंगे। लेकिन प्रैक्टिकली पुलिस बताती नहीं है, तो आप पूछ लो, थाने पे चले जाओ। अगर सिंपल चोट है तो कॉमन सेंस का इस्तेमाल कर लो यार सिंपल सी चोट है, ज़्यादा चोट तो आई नहीं है झगड़े के अंदर, तो ये तो थाने पे जाते ही छूट जाएंगे। तो इस तरीके के मामले, या फिर वो वाले मामले जिसमें एक्सीडेंट हो जाते हैं, भाई गाड़ी चला रहे थे, आपसे दुर्घटना हो गई, किसी की चोट आ गई, सिंपल चोट आई है या ग्रीवियस चोट आ गई, क्योंकि वहाँ पे आपका कोई इंटेंशन तो ही नहीं, आपने हाथ पैर तोड़ दी किसी के, या किसी की जान भी चली गई ना एक्सीडेंट के अंदर, अनइंटेंशनली, जानबूझ करके आपने नहीं किया, तो 304 ए I P C का ऑफेंस बन गया, जो कि जमानती ऑफेंस है, लेकिन पुलिस गिरफ्तार कर लेती है कॉग्निजेबल ऑफेंस होने के कारण। संज्ञेय तो अपराध है ना, तो पुलिस को जब कोई संज्ञेय अपराध होता है तो बिना वारंट के किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने का अधिकार है। लेकिन संज्ञेय होने के साथ साथ अगर वो जमानती अपराध है तो यह आपका अधिकार है कि आपको जमानत पर छोड़ना ही होगा। पुलिस अगर थाने पर ले गई तो थाने पर, अगर court ने आपको court में बुलाया है तो वहां पर भी आपको court को छोड़ना ही होगा, ये आपका अधिकार है। जमानती अपराध के अंदर आपको जमानत देनी ही पड़ेगी।
लोग कंफ्यूज रहते हैं, समझ नहीं पाते किस तरह से होती है। सिंपल सा तरीका है, अगर पुलिस वाले थाने पर उठाकर लेके गए हैं, जमानती अपराध है, जिस व्यक्ति को लेके गए उसकी तरफ से एक जमानती थाने पर जा सकता है, आधार कार्ड लेकर के, एक फ़ोटो लेकर के और एक रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट जो कि गाड़ी का व्हीकल की अपनी आरसी हो सकती है, या फिर ज़मीन की जमाबंदी हो सकती है, या कोई रजिस्ट्री हो सकती है मकान दुकान प्लाट की, अगर आपके पास है तो उसकी फ़ोटो कॉपी वहाँ सबमिट कराएंगे आप, ओरिजिनल अपने पास ही रखेंगे। आधार कार्ड आइडेंटिफिकेशन प्रूफ के तौर पे आप पेश करेंगे फ़ोटो कॉपी, ओरिजिनल अपने पास ही रखेंगे। ये जो है वो जमानती है, जमानतदार है, वो जमानत दे रहा है उस व्यक्ति की जाकर के थाने पर आपकी 436 सीआरपीसी के अंदर पुलिस को ये पावर है कि जमानत लेके छोड़ सकती है। और मैं बता रहा हूँ कि आपको कि आपका अधिकार है तो छोड़ना ही पड़ेगा ना। तो थोड़ा सा जानो इस बात को कि भाई जो छोटे मोटे मामले होते हैं उन पर थाने पे जमानत हो जाती है, तो इतनी घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो आवेश में हो जाती है घटनाएं जो करना नहीं चाहते लेकिन हो जाती है। अब हो गई हो गई, लेकिन जब पुलिस के पास थाने पे लेके चले गई तो डरने की जरूरत नहीं है, कोई पैसा भी खर्च नहीं होता आपका। डॉक्यूमेंट की जो कार्रवाई है वो होती है केवल मात्र, और छोड़ दिया जाता है उस व्यक्ति को थाने पर से। बाद में चार्जशीट कंप्लीट तैयार की जाती है, court में पेश कर देंगे तो वो व्यक्ति court में जाएगा, वहाँ पे जमानती पेश करेगा अपनी तरफ से दोबारा से, और उसके बाद उसका ट्रायल चलता है ऐसे केसेस के अंदर। तो उम्मीद है बात समझ में आ गई होगी कि थाने पर जमानत ले सकती है पुलिस, ईजिली जमानत मिल जाती है थाने पर आपको इन मामलों के अंदर जो कि बेलेबल होते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, ऐसे वीडियो देखने के लिए फॉलो करें दोस्तों। Thank you.